अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बीजापुर एक तारीख़ी शहर में आप सबका स्वागत है। बीजापुर मशहूर है यहाँ के मस्जिदों के लिए, बावड़ियों के लिए और दरगाहों के लिए। जो बीजापुर में विज़िटर आते हैं, जो टूरिस्ट आते हैं, उनको थोड़े ही इनमें से बावड़ियाँ और मस्जिदें और दरगाहें मालूम हैं, जो हेडलाइन की तरह बीजापुर में मौजूद हैं। हेडलाइन के अलावा बहुत सारे ऐसे भी बावड़ियाँ और मस्जिदें हैं जो अनदेखे हैं। उन्हीं अनदेखो बावड़ियों को मैं और मस्जिदों को दिखाने की कोशिश करता हूँ जो टूरिस्ट से छुपी हुई हैं। ये देखिए, आज उनमें से एक पहली बावड़ी है जो एक अंडरग्राउंड टनल शाफ्ट में बनी हुई है। यहाँ पे से एक टनल निकलता है जो बीजापुर वाटर सप्लाई के लिए यूज़ होता था। यहाँ पर एक आपको पानी दिख रहा है। यहाँ का पानी का टेबल लेवल इतना है कि दो ही स्टेप नीचे उतरने के बाद में पानी दिखाई दे रहा है। ये आज ख्वाजा अमीन दरगाह से करीब है और रामलिंग टैंक के पीछे टैंक, उसके पीछे में ये बावड़ी एक बड़ी सी बावड़ी है शाही, जो हमें आप और आपको नज़र आ रही है, जो आप इस वीडियो में देख रहे हैं। ये एक तारीखी आदिल शाही बावड़ी है दोस्तों। इसको हम ऐसे अनदेखा कर दिए हैं कि ये छुपी हुई है झाड़ों में, कुछ सभी गंदगी और कचरा यहाँ पर उग गया है। इसकी खूबसूरती आपको नज़र नहीं आ रही है। यहाँ पर ये बहुत खूबसूरत बावड़ी है। आगे हम जा नहीं सकते, यहाँ पर कवर कर नहीं सकते। हम अभी आपको इतना दिखा रहे हैं। ये देखिए, उसका सराउंडिंग कंपाउंड जो है वो है, वो सामने जो दिख रही है वो अभी आप जो कमान देख के आए हैं बावड़ी की, वो कमान है। और पीछे में ये जो भी ये वॉल्स दिख रहे हैं, दीवार, ये सभी उसके दीवार हैं। इतनी बड़ी वो बावड़ी थी। हर बावड़ी के बाजू में जब मस्जिदें होना तय है। जहाँ पर एक शाही बावड़ी होती थी वहाँ पर शाही मस्जिद होती थी। उसी की तरह यहाँ पर भी एक शाही मस्जिद है जो छोटी एक कमान की है। एक छोटी सी खूबसूरत मस्जिद बनाई है ताकि यहाँ पर जो लोग यहाँ से गुजरते थे, यहाँ से गुजारा होता था उन समय में लोगों का, तो यहाँ पर नमाज पढ़ के जा सकें। ये देखिए दोस्तों, ये एक छोटी सी खूबसूरत वीरान मस्जिद है। ऐसे मैं मस्जिदें आपको इसलिए दिखाता हूँ ताकि ये मस्जिदें आबाद हो सकें। हमारी कोशिश यही रहनी चाहिए कि ऐसी मस्जिदों को हम आबाद करें। आजकल यहाँ पर प्लॉटिंग वगैरह हो रहे हैं, जहाँ पर पुरानी इमारत है वगैरह हैं वहाँ पर आज प्लॉटिंग वगैरह हो रहे हैं। वहाँ पर हम प्लॉट खरीदे, घर बनाएं और ऐसे मस्जिदों को आबाद कीजिए। ये देखिए, वो खूबसूरत सी एक छोटी सी शाही मस्जिद।
ये देखिए, इसके सामने ही प्लॉटिंग वगैरह है, यहाँ पे एक लेआउट है। ये अब हम आपको इसका पीछे का हिस्सा दिखाएंगे इस मस्जिद का। काफ़ी अच्छे तरीके पे इसको बना गया, देख रहे हैं आप इसके स्टोन्स वगैरह। अब हम इसके पीछे जाएंगे। दोस्तों, ऐसे कई सारे मस्जिदें वीरान पड़ी हैं। लोगों का तो कहना इतना है कि बीजापुर में जितने मस्जिद हैं और दरगाहें हैं और बौड़ियाँ हैं, कहाँ पर भी नहीं हैं। इनमें से कुछ ही गिने चुने लोग पहचानते हैं, बाकी तो ये अननोन में आते हैं, इसका कोई नामो निशान नहीं है। ये मस्जिदें वीरान हो चुकी हैं और गुमनाम हो चुकी हैं। और एक मस्जिद इसके आगे में ही है, यहाँ पर खड़ी मशीन है। ये भी एक छोटी एक कमान की मस्जिद है। ये भी खूबसूरत सी मस्जिद है। अभी यहाँ पर आबादी आ चुकी है यहाँ पर, मगर लोग इसको आबाद नहीं किए हैं, मगर इसकी थोड़ी देख रेख कर रहे हैं। ये देखिए वो छोटी सी खूबसूरत मस्जिद, ये भी एक शाही मस्जिद है पुरानी, जो आदिल शाही मस्जिद है। ये देखिए उसकी खूबसूरती। ये एक कमान की मस्जिद है। उस समय में एक कमान, तीन कमान और जो ज़्यादा कमानों वाली मस्जिद इसलिए बनाते थे कि वो डिपेंड करता था कि वहाँ पर कितने लोग रहते हैं और कितने लोग नमाज़ पढ़ते थे, उसी के हिसाब से वहाँ पर मस्जिदें बनाई जाती थी। तो यहाँ पर उस टाइम पे भी कम ही लोग होते होंगे या तो और मस्जिदें हैं। इसके पीछे ही एक सुनहरी मस्जिद है जो बड़ी मस्जिद बड़ी है। इससे इतने मस्जिदें होने के बावजूद भी और लोग मस्जिदें बना रहे हैं। ऐसे मस्जिदों को आबाद करना चाहिए, यहाँ पे नमाज़ पढ़ना चाहिए, ना कि ये चंदा उठा के नए मस्जिदें बनाने चाहिए। इन्हीं मस्जिदों को आबाद करो। दोस्तों, ये वीडियो बनाने में काफ़ी मुश्किल हो गई, क्योंकि यहाँ पर एक बहुत ही जानवर हैं और यहाँ पे अंदर आ नहीं सकते थे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि आगे हम आपको इस तरीके के वीडियो बता सकें। ये देखिए, ये भी एक खूबसूरत सी बावड़ी है दोस्तों, ये मस्जिद है और यहाँ पर इसके पीछे एक बावड़ी है। हर मस्जिद के बाजू में बावड़ी होती है, तो ये मस्जिद के बाजू में भी एक शाही बावड़ी है जो अभी एक रिहायशी इलाके में है, मगर इसकी कोई साफ़ सफाई और देख रेख की कुछ नहीं है।
ये देखिए वो बावड़ी काफ़ी बड़ी बावड़ी है। अगर इसको साफ कर कर यहाँ का पानी यूज़ किया जाएगा तो कितना अच्छा होगा, मगर सरकार ऐसे करती नहीं। देखिए आज इसकी हालत क्या हो गई है। इसके पीछे मोट भी है, यानी कि ये खेती में, खेती के लिए बाद में यूज़ करते होंगे लोग। ये देखिए वो पीछे से मोट। इस वीडियो को शेयर कीजिए ज़्यादातर, ताकि और लोग इसको देखें। इस ऐसे मस्जिदों की हालत देखकर उनको कुछ एहसास हो सके।